हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? सब बढ़िया? चलिए बहुत बढ़िया। ray optics के लेक्चर्स को आगे बढ़ाते हैं बच्चों, और हमारा चल रहा है optical instruments. optical instruments में आज हम लोग पढ़ेंगे reflecting type telescope. बच्चों अभी तक आपने जो भी इंस्ट्रूमेंट्स पढ़े, चाहे वो सिंपल माइक्रोस्कोप हो, चाहे कंपाउंड माइक्रोस्कोप हो, चाहे एस्ट्रोनॉमिकल telescope हो, ये तीनों ही रिफ्रैक्शन के फिनोमिना पे बेस्ड थे, है ना। तीनों में लेंसेज यूज हो रहे थे, लेंस से लाइट पास होती है, रिफ्रैक्ट होती है और उसके बाद इमेज बनती है। तो वो सारे जो optical instruments थे वो रिफ्रैक्टिंग टाइप थे। अब हम बात करेंगे रिफ्लेक्टिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट की। रिफ्लेक्टिंग मतलब जिसमें रिफ्लेक्शन होता हो, और आप रिफ्लेक्शन तो जानते ही हैं कि मिरर्स में ही होता है, लेंसेज में तो रिफ्रैक्शन होता है। यानी कि अब हम एक ऐसे optical instrument की बात करने जा रहे हैं बच्चों जिसकी वर्किंग जो है वो मिरर्स के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, लेंस की बजाय, ठीक। लेकिन हम पहले ये डिस्कस करेंगे कि हम हमको ज़रूरत क्या है reflecting type telescope बनाने की, जब रिफ्रैक्टिंग टाइप से हमारा काम चल रहा है तो। तो बच्चों refracting type telescope में दो प्रॉब्लम्स आती हैं, उनको बोलते हैं aberrations. Number one is called chromatic aberration. तो पहला है बच्चों chromatic aberration. Chromatic aberration का मतलब क्या होता है बच्चों? क्रोमा, क्रोमा का मतलब होता है कलर, और aberration का मतलब होता है कि समथिंग विच इज अनएक्सेप्टेबल, मतलब जो होना नहीं चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो chromatic aberration जो है ये क्या होती है, जैसे लेंस है, ठीक है, ये हमारा लेंस है। अब आप देखेंगे कि अगर हम इस लेंस के इस हिस्से की बात करें ऊपर वाले, या इस हिस्से की बात करें नीचे वाले, तो आप देखेंगे कि ये काफ़ी हद तक किसकी शेप ले रहा है, प्रिज्म की शेप ले रहा है, है ना। और आपने अभी कुछ लेक्चर्स पहले पढ़ा है कि जब प्रिज्म से व्हाइट लाइट पास होती है तो डिस्पर्स होती है, उसमें डिस्पर्शन होता है, यानी कि वो सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाती है। तो यहां पर भी यही होगा, जब इस पार्ट से व्हाइट लाइट पास होगी बच्चों तो सारे एंग-, सारे कलर्स का जो एंगल ऑफ डेविएशन है वो डिफरेंट होता है, तो सारे कलर्स अलग-अलग एंगल पे बेंड करेंगे और क्या होगा, सारे कलर्स जो हैं वो अलग-अलग एंगल पे बेंड करके अलग-अलग पाथ से बाहर आएंगे, सेम पाथ से बाहर नहीं आएंगे। तो कोई यहाँ पर मीट करेगा, कोई यहाँ पर मीट करेगा, कोई यहाँ पर मीट करेगा प्रिंसिपल एक्सिस को, तो सारे बिखर जाएंगे। अब इससे क्या होगा कि हमारी जो शार्प इंटेंस इमेज बननी थी, मान लो ये वाइट लाइट आ रही है, तो उससे हमारी जो शार्प इंटेंस इमेज बननी थी वो कलरफुल हो जाएगी और बिखर जाएगी, है ना। हल्की सी इधर ग्रीन बन रही है, इधर रेड बन रही है, इस तरीके से, क्योंकि रेड कलर कहीं और फोकस हो रहा है, ग्रीन कहीं और फोकस हो रहा है। हालांकि ये गैप बहुत कम होगा, बट प्रॉब्लम आती है। तो this, this problem is called chromatic aberration. तो हम ये चाहते हैं कि ऐसा ना हो, हमको एक शार्प इमेज मिले, एक ही जगह पर मिले, ठीक है। और इससे बचने के लिए हम क्या करेंगे वही हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसके लिए हमने reflecting type telescope बनाया है। दूसरी प्रॉब्लम जो इसमें आती है उसको हम लोग बोलते हैं spherical aberration. Spherical aberration, spherical aberration क्या होती है बच्चों? रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्टिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट्स में जो दूसरी प्रॉब्लम आती है बच्चों उसको बोलते हैं spherical aberration. Spherical aberration क्या होती है कि जब वाइट लाइट या कोई भी लाइट किसी लेंस से पास होती है तो लेंस के हर एक पार्ट से वो डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस ट्रैवल करती है। यहाँ से देखो वो पास होगी तो कम डिस्टेंस ट्रैवल करेगी क्योंकि ये हिस्सा पतला है, यहाँ से पास होगी तो ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगी ऐसे, है ना, यहाँ, यहाँ से पास होगी तो और ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, यहाँ से पास होगी तो काफ़ी कम डिस्टेंस ट्रैवल करेगी। तो इससे होता क्या है बच्चों, ये सारी रेज जो एक्सिस के पास हैं या दूर हैं, ये सारी रेज लेंस में अलग-अलग डिस्टेंस ट्रैवल करती हैं। तो जब ये लेंस से बाहर निकलती हैं तो एक ही जगह पर फोकस नहीं हो पाती हैं। ये वाली रे जो है वो यहाँ पे चली जाएगी, ये वाली रे कुछ यहीं पर फोकस हो जाएगी। हालांकि फिर भी ये गैप जो है वो बहुत कम रहता है, लेकिन इससे हुआ क्या, जब सारी रेज एक ही जगह पर फोकस नहीं हो पाई तो एक शार्प क्रिस्प क्लियर इमेज नहीं बन पाती है। भाई इमेज किससे बन रही है? इमेज तो लाइट से ही बन रही है। तो एक जगह पर लाइट फोकस होगी आके पूरी इंटेंसिटी, फुल इंटेंसिटी की इमेज वहां पर बन पाएगी। लेकिन अगर लाइट अलग-अलग जगह पर फोकस हो रही है तो फुल इंटेंसिटी की इमेज वहां पर नहीं बन पाएगी, है ना। सो यहां पर दूसरी प्रॉब्लम जो है वो spherical aberration की है। तो इन दोनों प्रॉब्लम्स की वजह से अब आजकल, आजकल मतलब काफ़ी टाइम से एस्ट्रोनॉमी के लिए रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप्स जो हैं वो ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं as compare to refracting type telescopes, ठीक है। इसमें दो डिज़ाइन आते हैं बच्चों, न्यूटोनियन टाइप टेलीस्कोप और Cassegranian type telescope. हम लोग बात करेंगे Cassegranian वाले की, बिकॉज वही है हमारी एनसीईआरटी में, ठीक है। तो Cassegranian साइंटिस्ट का नाम था Cassegrain और उनके नाम पे हम इसको बोलते हैं Cassegranian टाइप reflecting telescope. बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है बच्चों। आपको पता है कि टेलीस्कोप में एक ऑब्जेक्टिव होता है और एक आईपीस होता है। ऑब्जेक्टिव भी कॉन्वेक्स लेंस होता है, आईपीस भी कॉन्वेक्स लेंस होता है रिफ्रैक्टिंग टाइप में। यहाँ पर बच्चों लेंस नहीं होगा, यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव होगा वो एक पैराबॉलिक मिरर होगा। किस तरीके से देखो, यहाँ पर एक पैराबॉलिक मिरर है, ठीक, ये पैराबॉलिक मिरर है और ये कॉन्केव मिरर है।
ठीक, इसको हमने एक ट्यूब में ऐसे लगा दिया which is the telescope tube. ये समझना जरा आप बात को, ठीक, समझ में आई बात? अच्छा, सो अब क्या हो रहा है कि इस पे दूर से दूर से ये ट्यूब है इसकी, ठीक है, और ये टेलीस्कोप का हमारा अंदर वाला पार्ट है। पहली बात तो ये है कि ये मिरर्स यूज़ करके वो दोनों प्रॉब्लम्स क्यों चली जाएंगी, बिकॉज वो दोनों प्रॉब्लम्स हो ही रिफ्रैक्शन की वजह से रही हैं, और मिरर में रिफ्रैक्शन तो होता नहीं है, रिफ्लेक्शन होता है, इसलिए मिरर पे बेस्ड अगर हम लोग टेलीस्कोप यूज़ करेंगे तो वो दोनों प्रॉब्लम खत्म। ठीक, तो अब क्या है, दूर जिस तरफ ऑब्जेक्ट है उस तरफ इसको हमने ऐसे करके फोकस कर दिया, ठीक है। तो यहाँ सामने से पैरेलल रेज आएंगी इस पे, ठीक, इधर ऑब्जेक्ट है हमारा, प्लेनेट है, स्टार है, मून है, जो भी है, यहाँ से रेज आ रही हैं, ये रेज आई और दो रेज दिखा देते हैं यहाँ पे, एक रे ऐसे आई, ठीक। अब आप जानते हो कि जब कॉन्केव मिरर पे पैरेलल रेज आती हैं तो वो सबसे पहले पैरेलल रेज मतलब आपस में पैरेलल और प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल है ना। इसका एक प्रिंसिपल एक्सिस भी हम लोग रेफरेंस के लिए यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है। तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रेज आई तो वो मिरर से रिफ्लेक्ट होने के बाद कहाँ से पास होती हैं, फोकस से। तो ये दोनों रेज, बहुत सारी रेज होंगी, हमने दो दिखाई हैं, ये दोनों रेज जो हैं इधर फोकस की तरफ बढ़ चली, ऐसे और ऐसे। मान लो ये इसका फोकस है, ये पॉइंट इसका फोकस है एफ। लेकिन हमने क्या किया, हमने मतलब Cassegranian <laughs> साहब ने क्या किया कि इनको यहाँ पर मीट नहीं करने दिया, पहले ही एक कॉन्वेक्स मिरर यहाँ पे लगा दिया और फिर ये कॉन्वेक्स मिरर से रिफ्लेक्ट हुई दोनों रेज, है ना। यहाँ पे इनके रास्ते में पहले ही क्या आ गया, कॉन्वेक्स मिरर आ गया, तो ये कॉन्वेक्स मिरर से रिफ्लेक्ट होंगी। कॉन्वेक्स मिरर से रिफ्लेक्ट होके ये दोनों रेज यहाँ पर आती हैं, कन्वर्ज होती हैं इस तरीके से, ठीक। अब यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे इसको काट दिया गया मिरर को बीच में से और यहाँ पे लगाया गया आई पीस। देखो ये दोनों मिरर मिला के आप मान लो कि ये ऑब्जेक्टिव का पार्ट है, है ना। उसमें जैसे रिफ्रैक्टिंग टाइप में एक ऑब्जेक्टिव लेंस होता था, यहाँ पर ये दो मिरर, एक कॉन्केव एक कॉन्वेक्स, ये दोनों मिरर्स मिलके ऑब्जेक्टिव मिरर का रोल प्ले कर रहे हैं। ऑब्जेक्टिव का काम क्या होता था, लाइट को पूरा फोकस कर देना। आईपीस का काम क्या होता था, आईपीस के थ्रू हमें इमेज दिखाई देती थी। तो यहाँ पे किया क्या गया, यहाँ पे एक छोटा सा छेद करके यहाँ पे गैप देके और यहाँ पे एक कॉन्वेक्स लेंस लगाया गया जो आईपीस का रोल प्ले कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे लाइट आके हमारी ऐसे करके फोकस हुई और इससे बाहर निकल के, इससे बाहर निकल के ऐसे पैरेलल चली गई और यहाँ से हम लोग देख रहे हैं और हमें क्या दिखाई देगा भाई? अल्टीमेटली ये रेस कहाँ से आ रही हैं? ये आ रही हैं इस ऑब्जेक्ट से, ये प्लेनेट से, स्टार से जो इन्फिनिटी पे है। तो वो रेज आई, वो यहाँ आई और वो यहाँ कन्वर्ज हुई और फिर हमारी आईज पे आई इस ऑब्जेक्टिव लेंस के थ्रू और इस आई पीस के थ्रू, तो हमें यहाँ पर उसकी इमेज दिखाई देगी, है ना। अब यहाँ पे सारा काम जो हो रहा है बच्चों वो रिफ्लेक्शन के बेसिस पे हो रहा है। अब जब रिफ्लेक्शन के बेसिस पे हो रहा है तो chromatic aberration खत्म, spherical aberration खत्म, क्योंकि वो तो थे ही रिफ्रैक्शन की वजह से, ठीक। तो ये वाला टेलीस्कोप है, इसको बोलते हैं सिर्फ reflecting type telescope भी बोल सकते हैं, बट पूरा नाम मैंने आपको बता दिया, Cassegrainian type, Cassegranian reflecting type telescope है, क्योंकि वो साइंटिस्ट है जिनके नाम पे इसको बनाया गया है, ठीक है। तो ये इसका डायग्राम है, वर्किंग मैंने एक्सप्लेन कर दी है, आप इसको प्रिपेयर कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट video lecture में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।